नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel online board में। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पर बेस्ड है, एमसीक्यूज़ पर बेस्ड है कि कैसे हम बढ़िया तरीके से mcq कर सकते हैं, कैसे अगर किसी mcq में फंस रहे हैं तो कैसे वो फंसे हुए mcq हम कर सकते हैं। और अगर आपको किसी mcq में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो रहा है, चार ऑप्शन है, चार में से दो तो आपको पता है कि ये नहीं हो सकते और दो में आप अटक गए हो, तो उन दोनों में से सबसे प्रोबेबल आंसर क्या होगा, कैसे आप लगाओगे, तो आज की इस वीडियो में हम तुक्का लगाने की इन्हीं ट्रिक्स के बारे में बात करेंगे। दोस्तों आज की वीडियो में मैं किसी भी तरह की गलत एक्टिविटी को प्रमोट नहीं कर रहा हूं, मैं खुद हार्ड वर्क में बिलीव करता हूं, लेकिन ये जो तुक्का लगाने की जो ट्रिक्स है वो आपको तभी यूज़ करनी है जब आपकी, आपको पता है 120 की कट ऑफ है और आपने केवल और केवल 100 क्वेश्चन ही अटैम्प्ट किए हैं, आपको पता है मेरा वैसे भी नहीं होने वाला, तो बाय हुक एंड क्रुक आपको किसी भी तरह जो है ना करना ही है। या फिर आप किसी जॉब में कर रहे हो और आपके पास इतना समय नहीं है कि आप तैयारी करो, तो ये जो ट्रिक है तुक्का लगाने की वो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है जो किन्हीं कारणों से पढ़ नहीं सके, या फिर आपको पता है कि आप उस कट ऑफ को अचीव नहीं कर सकते हो, तभी आपको ये ट्रिक्स अपनानी है कि आपको पता है यार होने वाला तो मेरा वैसे भी नहीं है, तो अब तो मुझे बस अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो वाला गेम खेलना है। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे द्वारा अपलोड की गई लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आप सभी को समय-समय पर मिलता रहे। दोस्तों यहाँ पर अगर सबसे पहली टेक्निक की हम बात करें तो वो है एलिमिनेशन टेक्निक, और इसके भी दो पार्ट होते हैं। पहला पार्ट है आपका रिमूव डिफरेंट वैल्यू या फिर रिमूव एक्सट्रीम वैल्यू। अगर यहाँ पर दोस्तों एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको समझाऊं तो किसी एग्जाम्पल में अगर आपको वैल्यूज़ दे रखी है 12, 13, 14 और उसके बाद दे रखी है, अ, 10.5, तो इस ऑप्शन में सबसे अजीब वैल्यू है 10.5, तो ये आपका आंसर नहीं होगा। तो एलिमिनेशन टेक्निक ये कहती है कि जो अलग सी वैल्यू है जस्ट रिमूव दैट, क्योंकि वो ज़बरदस्ती डाला हुआ होता है। या फिर आपको कोई वैल्यू दे रखी है 1 2 3 और उसके बाद दे दी 15, तो ये एक्सट्रीम वैल्यू जो 15 है ये ऑप्शन बिल्कुल भी नहीं हो सकती। दूसरी अगर एलिमिनेशन टेक्निक की दूसरे पार्ट की हम बात करें तो कभी-कभी क्वेश्चंस में ऑल ऑफ द अबव या फिर नन ऑफ द अबव दिया होता है। तो पेपर एनालिसिस ये कहती है कि अगर किसी पेपर में ऑल ऑफ द अबव या फिर नन ऑफ द अबव है तो 95% चांसेस होते हैं कि आंसर ये ही होता है।
यहाँ पर दोस्तों तुक्का लगाने की अगर सेकंड ट्रिक की बात करें तो वो है नेवर फॉलो द सीक्वेंस. मतलब आपको one two three four five six seven eight इस तरह से क्वेश्चंस नहीं अटैम्प्ट करने हैं। आपको अपने पेपर को तीन स्टेजेस में डिवाइड करना है। पहला आपका चालीस से पैंतालीस मिनट का स्टेज रहेगी, दूसरी आपकी एक से डेढ़ घंटे के हिसाब से रहेगी और तीसरी आपकी दस मिनट या पाँच मिनट की रहेगी। वो आपकी लेवल क्या है आपका उसके अकॉर्डिंग ये जो स्टेजेस है, टाइम टाइम पीरियड है, ये बदल भी सकता है। जो पहली स्टेज है पैंतालीस मिनट की, उसमें आपको सारे क्वेश्चंस देखने हैं कि पहला आता है ठीक है कर दिया लगा दिया, दूसरा किया थोड़ा टाइम लगेगा छोड़ दिया, तीसरा किया नहीं आता छोड़ दिया। दोस्तों यहाँ पर आपको एग्जामिनर जानबूझकर बीच-बीच में टफ क्वेश्चंस डालता है, इसलिए ताकि बच्चा इस क्वेश्चंस में अटक जाए और अटकने के बाद जो क्वेश्चन उसे आते हैं वो भी छूट जाए, उसका जो मैक्सिमम समय है वो यहीं पर ही बर्बाद हो जाए। अगर आप सीक्वेंस फॉलो करते हो तो पहले दस क्वेश्चंस डिफ़िकल्ट है और आपसे वो अटेम्प्ट नहीं हुए तो आपका कॉन्फिडेंस डाउन हो जाएगा, फिर जो आपको आता है वो भी नहीं आएगा। तो it's better not to follow the sequence, जो आपको आता है वो करते जाओ, जो नहीं आता उसे बाद के लिए छोड़ दो। सेकंड स्टेज में दोस्तों आपको वो क्वेश्चंस करने हैं जो आपको आते तो हैं लेकिन आपको सोचना पड़ेगा, मतलब टाइम लगेगा। और थर्ड स्टेज में आपको वो क्वेश्चंस करने हैं जो आपको आते ही नहीं लेकिन टाइम बच गया है, आप कोशिश कर सकते हो। दोस्तों तुक्का लगाने की अगर थर्ड ट्रिक की हम बात करें तो वो है मोस्ट प्रोबेबल ऑप्शन। मतलब कि आपके क्वेश्चंस में चार ऑप्शन दे रखे हैं ए बी सी डी, तो इन चारों में से आपको नहीं पता कि कौन सा होगा, तो इन चारों में से अब आपको कैसे इसे अटेम्प्ट करना है। तो दोस्तों साइकोलॉजिकली जब एग्जामिनर पेपर बनाता है तो वो कोशिश करता है कि ऑप्शन ए बिल्कुल भी नहीं हो। ये मैं गारंटी नहीं देता कि नहीं होगा, लेकिन ज़्यादा चांसेस ये रहते हैं कि ए ऑप्शन नहीं होता है। बहुत कम चांसेस होते हैं कि आपका ऑप्शन ए हो और बहुत कम चांसेस होते हैं कि आपका ऑप्शन डी हो। अब बचे आपके दो क्वेश्चन बी और सी, तो इनमें से आपको कौन सा लगाना है। तो बी और सी में से मैं अगर आपको बताऊं तो पेपर की एनालिसिस ये कहती है कि ज़्यादातर क्वेश्चंस का आंसर बी ही होता है। दोस्तों चौथी ट्रिक है तुक्का लगाने की, वो है आपके ट्रू फॉल्स वाले क्वेश्चंस में। तो दोस्तों पेपर की एनालिसिस ये कहती है कि आपके ज़्यादातर क्वेश्चंस में आपका आंसर ट्रू ही होता है, तो आपको ट्रू आप लगा सकते हो। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक बार फिर से याद दिला दूँ, ये ट्रिक आपको तभी अपनानी है जब आपकी तैयारी बिल्कुल भी नहीं हो, या फिर आपको पता है कि इसकी कट ऑफ इतनी है और आप उस कट ऑफ को पार नहीं कर सके किन्हीं कारणों से, आपकी तैयारी किन्हीं भी कारणों से हो सकती है, मतलब आप जॉब करते हो, आपके पास इतना समय नहीं है कि आप पढ़ाई करो, तो ये ट्रिक आपको तब ही यूज़ करनी है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर एंड Subscribe ज़रूर कीजिएगा एंड हमारे चैनल को Subscribe कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।